तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूं गूगल की जो Google Photos app है उसमें एक नया अपडेट आया है, उसमें नए फीचर को ऐड कर दिया गया है। पहले क्या होता था दोस्तों, आप उसमें Google Photos को मतलब जो नॉर्मल फोटोज़ होती थी उन्हीं को एडिट कर सकते थे, बट अब उसमें नया फीचर ऐड कर दिया गया है। वहाँ पर आप वीडियो को भी एडिट कर सकते हैं, क्रॉप प्रॉप और जो उसमें इफेक्ट विफेक्ट डालना बहुत कुछ कर सकते हैं। तो आगे मैं आपको बताऊंगा ये ऑप्शन कहाँ मिलने वाला है और कौन से ये अपडेट में आया है। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA tech में। तो इसके लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपने जाना है आपको प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको करना क्या है, Google Photos को वहाँ पर आपको कर लेना है फुली अपडेट। अगर आप अपडेट नहीं करेंगे तो वो फीचर आपको नहीं मिलेगा। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, Google Photos जो ऐप है तो यहाँ पर आपको सर्च मार लेना है, या फिर आप वहाँ पर my apps में जाके देखेंगे तो वहाँ पर भी आपको मिल जाएगा। तो मैं यहाँ पर सर्च मार लेता हूँ photos, Google photos app. आप Google Photos भी लिख सकते हैं और गूगल फोटो ऐप भी लिखेंगे तो भी आपको मिल जाएगा। तो ये ऐप देख रहे हैं फुली अपडेटेड हो गया। अपडेट करने के बाद आपको कर लेना है इसको ओपन। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो आपको ऐसा इंटरफेस दिखने वाला है, नॉर्मल आपको ऐसा दिखने वाला है। आपको करना क्या है, उस वीडियो पे जाना है जिसको आपको एडिट करना है। तो आपको उस वीडियो पे चले गए। वीडियो पे जाएंगे तो आप देखेंगे यहाँ वीडियो प्ले होना चालू हो जाएगी और विदाउट साउंड ये बैकग्राउंड में चालू होगी। साउंड भी आ रहा है तो आप यहाँ से साउंड यहाँ से इसका बंद भी कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ से साउंड को कर दिया ऑफ। और यहाँ पर आप देखेंगे आपको नया ऑप्शन मिल रहा है एडिट का, जो पहले नहीं आता था, ये अभी अभी आया है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको इतने सारे ऑप्शन मिल जाएंगे एडिट करने के लिए। तो सबसे पहले आपको मिल रहा है यहाँ पर क्रॉप करने के लिए। अगर आप क्रॉप करना चाहते हैं तो आप इसको यहाँ से क्रॉप करना चाहें, यहाँ से क्रॉप करना चाहें तो क्रॉप कर लीजिए। और यहाँ पर स्टेबिलाईजेशन उसका नॉर्मल की होना है तो वो कर सकते हैं। और अगर आपको किसी चीज़ का आपको यहाँ पर फ़ोटो लेना है, मतलब कोई पार्ट का, अगर आपको जैसे मान लीजिए आपको वीडियो में किसी चीज़ का यहाँ पर इस चीज़ का फ़ोटो लेना है तो आपको यहाँ पर लिखा हुआ है एक्सपोर्ट फ्रेम करके ऑप्शन, आपको उस पर क्लिक करेंगे तो उसका वहाँ पर फ़ोटो खींच के एक अलग सेव हो जाएगा। अगर आप देखेंगे यहाँ पर व्यू करेंगे तो इसको मैं डिस्कार्ड कर देता हूँ, तो यहाँ पर व्यू पे आ जाएगा और आप देखेंगे ये फ़ोटो खींच के बाहर आ चुका है। तो वापस चलते हैं वीडियो एडिटिंग पे। वीडियो एडिटिंग के लिए वापस यहीं जाना है, वीडियो पे जाना है, सेटिंग पे जाना है और आपको उसके बाद जो सेकंड ऑप्शन मिल रहा है क्रॉप का, यहाँ क्रॉप पे जाएंगे तो आपको यहाँ से उसको क्रॉप कर सकते हैं, जैसा आपको क्रॉप करना हो साइज़ को तो यहाँ क्रॉप कर सकते हैं। उसके बाद जाके आप यहाँ से चाहे उसकी साइज़ को रोटेट करना हो जितना परसेंट यहाँ से रोटेट भी कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर आप थ्री डी में उसको शॉर्ट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से थ्री डी में भी उसको यहाँ से कर सकते हैं। तो ये तो हो गए कमाल के क्रॉप के लिए आपको फीचर मिल रहे हैं। उसके बाद आएंगे आपको यहाँ पर मिलेगा एडजस्ट करने वाला ऑप्शन। एडजस्ट में आएंगे तो आपको यहाँ पर मिल रहा है ब्राइटनेस के लिए, आप यहाँ से ब्राइटनेस कर सकते हैं, कंट्रास्ट को सेट कर सकते हैं, कंट्रास्ट दिया गया है सेट करने के लिए, यहाँ ब्राइटनेस दिया गया है।
और यहाँ पर आपको वाइट पॉइंट मिला है, वाइट पॉइंट से आप इसको भी यहाँ से वीडियो को आप देख रहे हैं वीडियो एडिट कर सकते हैं अच्छे तरीके से। पहले मैं इसको क्रॉप को अच्छे से कर लूँ ताकि आपको वीडियो सही दिखे, तो इसको मैं कर देता हूँ रीसेट, डन। अब यहाँ पर आ जाते हैं एडजस्ट में। आप यहाँ आपको इसको प्री डिफाइन आपको इतने सारे इफेक्ट मिल रहे हैं, आप यहाँ से देख सकते हैं इसकी whiteness, highlight, shadow, black point, मतलब जो भी आप फोटो में एडिट कर सकते थे वो सिर्फ सब आपको यहाँ पर दे दिया है वीडियो में एडिट करने को। आपको वीडियो की क्वालिटी को और अच्छे से यहाँ पर बढ़ा सकते हैं उसको एडिट करके। उसके बाद वार्म इफेक्ट, मतलब बहुत सारे इफेक्ट आपको यहाँ मिलने वाले हैं। जितने भी आपको इफेक्ट देख रहे हैं आप सब यहाँ पर आपको मिल रहे हैं। उसको डन करने के बाद आप यहाँ पर आएंगे, बगल में एक और फिल्टर का मिल रहा है, यहाँ पर प्री डिफाइंड फिल्टर दिख रहे हैं आपको, प्री डिफाइंड फिल्टर है। आपको फिल्टर पर क्लिक करते जाना है और फिल्टर बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर सेट होते जाएंगे। बाय डिफ़ॉल्ट इतने सारे फिल्टर दिए गए हैं, आप एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद देखेंगे मोर पे, मोर पे आपको यहाँ मार्कअप का ऑप्शन दिया है। आप यहाँ पर जो भी आपको लिखना हो यहाँ लिख दीजिए, या फिर पेन से यू करना हो कलर चेंज करके यहाँ कहीं भी, तो पूरी वीडियो में वो प्ले होता रहेगा। तो ये नॉर्मल सा अपडेट था, ये नया अपडेट था बहुत ही शानदार फोटोज़ में, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा दोस्तों। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ like ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है दोस्तों आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी दोस्तों आप मुझसे कमेंट करके ज़रूर पूछें, मैं आपको डेफिनेटली उस पर जवाब दूंगा दोस्तों। और हो सके तो मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें दोस्तों। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आप पहली बार आप मेरी वीडियो देख रहे हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबाना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और मुझे हो सके तो इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।